दोस्तों, इस समय Ration card की ई kyc को लेकर काफ़ी लोग परेशान हो रहे हैं, क्योंकि अभी मुश्किल से एक हफ्ते रह गया है। अगर आप 30 सितंबर तक अपना Ration card में ई kyc नहीं करवाते हैं तो आपका नाम कट सकता है या फिर आपको राशन मिलना बंद हो सकता है। तो ऐसे में वो लोग काफ़ी परेशान हो रहे हैं जो कि अपने राज्य से बाहर रह रहे हैं, कहीं दूसरे स्टेट में हैं और वहाँ पर अभी काफ़ी समस्या हो रही है। कुछ स्टेट में आसानी से हो जा रही है ई kyc, बट कई जगहों पर है जहाँ पर कि ई kyc नहीं हो पा रही है, तो उसको लेकर लोग काफ़ी परेशान हैं क्योंकि एक हफ्ते ही रह गया है और अगर नहीं होती है तो काफ़ी परेशानी होगी। बट मैं आपको बता दूं कि अब आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपकी ई kyc 30 सितंबर तक नहीं भी होती है तो भी आपका ना तो नाम कटेगा, ना ही आपका Ration card कैंसिल होगा, ना ही आपका राशन मिलना बंद होगा। जी हाँ, बिल्कुल भी आप बेफिक्र रहिए, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और हाँ, ये जानकारी मैं आपको यूं ही नहीं बता रहा हूँ, बिल्कुल ऑफिशियल मैं आपको दिखाऊंगा। ऑफिशियल नोटिस जारी किया गया है सरकार की तरफ से और उसके आधार पर मैं आपको बता रहा हूँ। और उसका कारण ये है कि डेट बढ़ा दी गई है। जी हाँ, आपको मालूम होगा कि 30 सितंबर तक लास्ट डेट थी, जहाँ तक अगर आप kyc नहीं करवाते हैं तो आपका Ration card बंद हो सकता है, नाम कट सकता है या फिर राशन मिलना बंद हो सकता था। बट अभी ऐसा नहीं है, उसकी तारीख बढ़ा दी गई है और तारीख कितनी बढ़ाई गई है ये भी मैं आपको बताऊंगा और आपको प्रूफ भी दिखाऊंगा कि नोटिस जारी किया गया है, वो नोटिस भी मैं आपको दिखाऊंगा। पर उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट करके जरूर रखिएगा। मैं हमेशा आपके काम की जानकारियाँ लाता रहता हूँ। तो चलिए मैं अपने फ़ोन की स्क्रीन ऑन कर लेता हूं और आपको वो नोटिस दिखाता हूं और उसके बाद फिर आपको बताता हूं कि तारीख जो बढ़ाई गई हो कहां तक बढ़ाई गई है, कितने दिन बढ़ाई गई है और कितने दिन तक अगर आप ई kyc अपनी नहीं करवा पाते हैं तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो देखिए, ये मैंने अपने फ़ोन की स्क्रीन ऑन कर ली है और यहाँ पर नोटिस दिखाई जा रही है जो नोटिस सरकार की तरफ से जारी की गई है और यहाँ पर बिल्कुल स्पष्ट लिखा हुआ है। देखिए, यहाँ पर तारीख दी जा रही है। पूरा मैं आपको नोटिस पढ़ के नहीं बताऊँगा वरना वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा, बट मैं आपको जो मेन बात है वो बता देता हूँ, जो तारीख की बात है कि तारीख कितनी है। तो देखिए, यहाँ पर दिया जा रहा है, उक्त के आलोक में 31/12/2024 तक प्रत्येक दशा में समस्त Ration card धारक यूनिट्स का आधार उनके डाटाबेस से सीड कराना सुनिश्चित करें। यानी कि अधिकारियों को जो निर्देश दिया गया है, जो नोटिस जारी किया गया है, उसमें बताया गया है जो खाद्य विभाग के अधिकारी हैं उनके लिए नोटिस जारी किया गया है। अब देखिए, यहाँ पर बिल्कुल स्पष्ट लिखा हुआ है कि 31/12/2024 तक हर हाल में Ration card की ई kyc सभी लोगों की हो जानी चाहिए। यानी कि अभी तक जो लोग परेशान हो रहे थे उनको अब परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अब इजीली उनके पास 3 महीने का समय और बढ़ गया है। अगर आप किसी अन्य राज्य में रह रहे हैं और अगर 1-2 महीने बाद या फिर दिवाली तक अगर आप अपने घर गांव जाना चाह रहे हैं तो अब आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। आराम से आप त्यौहार भी मना सकते हैं अपने गाँव में और साथ में आप, आपके Ration card की ई kyc भी हो जाएगी। उसके लिए अब आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और हाँ, एक बात और मैं आपको बता दूं कि ये जो नोटिस जारी किया गया है ये यूपी सरकार की तरफ से जारी किया गया है। तो एक चीज़ मैं आपको स्पष्ट नहीं बता सकता हूं कि ये पूरे देश के लिए है या फिर सिर्फ यूपी के लिए, क्योंकि इसकी स्पष्टता अभी मुझे नहीं हो पाई है। जैसे ही इसकी जानकारी कंफर्म होती है मैं आपको अगले वीडियो में ज़रूर बताऊंगा। बट अभी फ़िलहाल के लिए अगर आप यूपी से हैं तो आपके लिए ये मौका ज़रूर है कि आप इकतीस दिसंबर तक अपने Ration card में ई के वाई सी करवा सकते हैं। लेकिन अगर आप किसी अन्य राज्य में रह रहे हैं तो फिर वहाँ के लिए आप अलग से जानकारी ले सकते हैं अपने राज्य से संबंधित कहीं से भी, या फिर अगर मुझे कोई जानकारी मिलती है तो आपको मैं वीडियो के माध्यम से ज़रूर अवगत करवाऊँगा। बट फिलहाल अगर आप यूपी से हैं तो आपके लिए कंफर्म ये जानकारी है कि आपको यूपी में जो है इकतीस दिसंबर तक का मौका दिया जा रहा है। तो अगर आपने भी अभी तक अपने Ration card की ई के वाई सी नहीं करवाई है तो बिल्कुल भी आप टेंशन न लें और आपके पास में अभी बहुत समय है, लगभग तीन महीने का समय आपको और मिल गया है। आप आसानी से अपने Ration card की ई के वाई सी करवा सकते हैं। आप अगर गांव जा रहे हैं, अपने स्टेट में जा रहे हैं तो वहां पर करवा सकते हैं, या फिर आप जहां भी हैं वहां पर भी जानकारी ले सकते हैं। अगर आप दूसरे राज्य में हैं वहां पर अगर संभव होता है तो आप वहां भी करवा सकते हैं। हालांकि सरकार ने ऐसा आदेश दिया हुआ है कि आप कहीं भी किसी भी राज्य में अपनी ई के वाई सी करवा सकते हैं, लेकिन प्रैक्टिकल में ऐसा हो नहीं रहा है, क्योंकि मैंने भी पता किया था कुछ जगहों पर, तो वहाँ पर जानकारी यही हुई कि वहाँ पर वो लोग ई के वाई सी नहीं कर रहे हैं अगर आप दूसरे राज्य में हैं। जानकारी पसंद आई हो तो video को like करिएगा, दोस्तों में शेयर भी करिएगा ताकि सबको ये जानकारी मिल पाए। चलिए मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।